भारत की तरक्की से जलने वाले Pakistan को आज एक ही दिन में दो बड़े झटके लगे हैं। भारत के चंद्रयान तीन मिशन की सफलता और UAE में PM मोदी का सफल दौरा Pakistan को पच नहीं रहा। भारत के चंद्रयान तीन मिशन की पूरी दुनिया तारीफ कर रही है। वहीं UAE के साथ भारत की मजबूत होती दोस्ती ने दुश्मनों की नींद उड़ा दी है। Pakistan को मिर्ची इस बात की लगी है कि जिस देश से वह खैरात लेता है, वहां PM मोदी बार बार क्यों जा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगवानी करने के लिए crown prince Sheikh Khalid bin Mohammed bin Zayed Al Nahyan खुद एयरपोर्ट पहुंचे थे। PM मोदी का स्वागत करने UAE के राष्ट्रपति अपने महल के बाहर खड़े थे। PM मोदी के कार से निकलते ही गले लगाकर उनकी अगवानी की। शहबाज शरीफ ये तस्वीरें देखकर काफ़ी बेचैन होंगे, क्योंकि जिन नेताओं के सामने वो हाथ बांधकर खड़े रहते हैं, वो PM मोदी की अगवानी के लिए एयरपोर्ट पर खड़े हैं। शहबाज शरीफ और Pakistan आज यह जरूर सोच रहे होंगे कि ऐसी रिस्पेक्ट कभी पाकिस्तानियों को क्यों नहीं मिलती। PM मोदी के UAE दौरे को लेकर Pakistan में चर्चा जोरों पर है। पाकिस्तानी एक्सपर्ट कमर चीमा ने कहा कि भारत और UAE ने एक comprehensive economic partnership agreement sign किया था मई 2022 में। अब वहां दोनों मुल्कों के बीच बिजनेस बड़े लेवल पर हो रहा है और दोनों मुल्कों ने वादा किया हुआ है दोनों मुल्क मार्केट में मैक्सिव एक्सेस देंगे, लेकिन Pakistan के UAE से संबंध सिर्फ खैरात मांगने के लिए हैं। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ खुद बताया करते हैं कितनी चतुराई से वो UAE के शासक से खैरात और मोहलत मांग लेते हैं। जो चीज़ें Pakistan को करनी चाहिए थी, भारत के साथ वो UAE कर रहा है, क्योंकि UAE को पता है इनसे कारोबार करना कितना ज़रूरी है। उनको पता लग गया है कि भारत कितना अहम मुल्क है। वहीं शहबाज शरीफ का मॉडल बिजनेस का नहीं, संजीदा बातें करके खैरात हासिल करने वाला है। शहबाज शरीफ UAE से एक बिलियन डॉलर कर्ज मांग रहे हैं। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की योजना दोनों देशों के बिजनेस को 100 बिलियन डॉलर पार करने की है। शहबाज शरीफ वैसे ही भारत की तरक्की से बेचैन थे। अब प्रधानमंत्री मोदी का UAE में रुतबा देखकर उनकी पहले से उड़ी रातों की नींदें लौटने की उम्मीद काफ़ी कम हो गई है। वहीं पाकिस्तानी एक्सपर्ट साजिद तरार ने कहा कि PM मोदी ने भारत को राष्ट्रवाद का तोहफा दिया है, जो कि Pakistan में बिल्कुल भी नहीं है। ऐसे में Pakistan को भारत से सीख लेनी चाहिए। तरार ने कहा कि Pakistan कोई चीज़ इन्वेंट करने की काबिलियत नहीं रखता तो कॉपी करने में कोई हर्ज नहीं होता। अगर आपको मोदी जी के नाम से, भारत के नाम से शर्म आती है तो बांग्लादेश की कॉपी कर लें।